हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप? आज का जो हम टॉपिक करने वाले हैं टॉपर्स नोट्स से, वो है Power. Power ऐसा कॉन्सेप्ट है जो कि हर इंसान के बहुत क्लोज़ है। किसी न किसी तरह हमें कोई ना कोई तरह का Power चाहिए होता है। जो Political Science में इसका डेफिनेशन है, जो हम Max Weber का जो डेफिनेशन है वो है कि power is the ability to force one's own will upon the behaviour of the other. मतलब कि अपने विल को हम किसी और के ऊपर, किसी और के बिहेवियर पे असर डालने के लिए उसे ही कहते हैं Power. Power Political Science का सेंट्रल कॉन्सेप्ट आपको पता है। जैसे मनी इकोनॉमिक्स में इंपॉर्टेंट है, अगर इकोनॉमिक्स में मनी हटा दो तो बहुत इनकम्प्लीट होगा इकोनॉमिक्स। उसी तरह पॉलिटिक्स में अगर Power की बात हटा हटा दो तो बहुत ज़्यादा इनकम्प्लीट होगा। अगर जो थ्योरीज़ हैं उसमें से जो नाम आपको याद रखना है वो है Steve Lukes का, जो कि डिफ़ाइन करते हैं तीन तरह के Power. पहला Power एज डिसीजन मेकिंग, यानी कि स्टेट जो है वो डिसीजन लेगा और स्टेट के पास ये Power होता है। जैसे कि हॉब्स ने अपने लेवाइथन को फुल Power दिया है डिसीजन लेने के लिए। दूसरा है Power एज एजेंडा सेटिंग, जहाँ पे कैपिटलिस्ट एजेंडा सेट करता है और स्टेट बस एक इंस्ट्रूमेंट होता है कैपिटलिस्ट का। ये मार्क्स के जो थिंकिंग है उससे क्लोज आप या कनेक्ट कर सकते हो। तीसरा है power as thought controlling process. ये आपका अगर इसका दूसरा नाम अगर आप देखो तो हेजमोनी है, जैसा कि ग्रामसी ने कहा था, या फिर इंटरपेलेशन इसे कहा जाता है। जो थ्योरी है Power का, अगर लिबरल थ्योरी देखें तो इनके अनुसार Power जो है वो तो लोगों के पास है। इसे क्रिटिसाइज़ किया था मार्क्स जैसे रैल्फ मिलिबन ने कि Power लोगों के पास या मासेस के पास नहीं है। उसके बाद दूसरा थ्योरी जो है वो है एलिटिस्ट थ्योरी। एलिटिस्ट थ्योरी बात करता है कि जो Power है वो हमेशा एक पार्टिकुलर सेक्शन, जो रूलिंग क्लास है, जो उसे हम एलिट कहते हैं, उसी के पास रहता है, मासेस के पास नहीं आता। इसके प्रोपोनेंट है आपके Mosca, जिनकी किताब है रूलिंग क्लास, जिसमें वो कहते हैं कि जो डेमोक्रेसी है, in a democracy organisational skills make a person elite. अगर आप डेमोक्रेसी में अगर इंसान के पास अच्छा ऑर्गेनाइजेशनल स्किल है तो वो एलीट में काउंट होगा। दूसरा है इसमें पेरेटो, जिनकी किताब है माइंड एंड सोसाइटी। ये लिखते हैं पूरा जो आप हिस्ट्री देखोगे तो उसमें सेली एलिट्स का सर्कुलेशन होता रहता है, मतलब एक एलिट से Power हट के फिर दूसरे एलिट के पास जाती है। इसलिए हम कहते हैं इसे history of mankind is graveyard of elites. ठीक है। तीसरे हैं रॉबर्ट मिचल। इनका जो टर्म है, जो टर्मिनोलॉजी है ये यूज़ करते हैं वो है कि ऑलिगार्की इज़ आयरन लॉ। इनकी किताब पॉलिटिकल पार्टीज़ में इन्होंने कहा है कि जो Power है वो हमेशा पॉलिटिकल पार्टीज़ के लीडर के पास रहती है, चाहे वो सोशलिस्ट फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट हो या लिबरल फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट हो। तीसरे हैं आपके सी राइट मिल।
इन्होंने Power एलिट्स मतलब यूएसए में जो Power एलिट्स हैं उनके बारे में बात की है और इनके अनुसार जो यूएसए में कुछ पोजीशन होल्ड करते हैं, जो टॉप पोजीशन होल्ड करते हैं मिलिट्री में, गवर्नमेंट में, तो ऐसे ही लोग कंट्रोल कर रहे हैं पूरी तरह से यूएसए को। इसलिए यूएसए एक डेमोक्रेसी नहीं बल्कि एक ऑलिगार्की है। ये ना ही पॉलीआर्की है ना डेमोक्रेसी है, बट एक ऑलिगार्की है। उसके बाद जो नेक्स्ट थ्योरी है इसमें वो है प्लुरलिस्ट। इनके अनुसार जो Power है वो होता है प्रेशर ग्रुप्स के पास, जिसमें आपके आएंगे रॉबर्ट डाल और चार्ल्स लिंडबॉम। तो ये आपके थ्योरी है Power के बारे में। जो नेक्स्ट है थ्योरीज ऑफ Power में वो है मार्क्सिस्ट। इनके अनुसार जो nature of money and power are the same, both get concentrated in few hands, no trickle down approach. मतलब जैसा आपको पता है मार्क्सिस्ट मानते हैं जो Power है वो कैपिटलिस्ट क्लास के पास रहती है, ठीक है। इससे अलग माइकल फूको का जो व्यू है, अगर आप Power के बारे में बात करते हो तो माइकल फूको कहते हैं कि आ, बहुत माइक्रो व्यू ऑफ Power के साथ ये बात करते हैं। ये बात करते हैं कि जो Power है वो जैसे ब्लड वेन में मूव करता है वैसे Power मूव करता है। ये एक सोशलॉजिस्ट थे जिन्होंने Power या पोस्ट मॉडर्निस्ट व्यू दिया था। ये इंस्पायर थे निस से। उनके अनुसार Power जो है सिर्फ स्टेट इंस्टीट्यूशन के पास ही नहीं रहता। जैसा हम हॉब्स ने कहा कि स्टेट इंस्टीट्यूशंस के पास या स्टेट के पास मोनोपोली है Power यूज़ करने का, वैसा नहीं है, बल्कि ये रहता है प्रोप्राइटेड क्लास के पास। ना ही ये मतलब प्रोप्राइटेड मतलब मार्क्स कहते हैं ना कि कैपिटलिस्ट क्लास के पास रहता है, ये भी नहीं है, बल्कि ये फ्लो करता है throughout the society like blood in the network of capillaries. Power जो है वो हर जगह है, कोई स्पेसिफिक सोर्स नहीं है, कोई स्पेसिफिक डायरेक्शन नहीं है, ये एक मल्टी डायमेंशनल व्यू है। We are not under power, we too exert power. मतलब कि कई सारे ऐसे पोजीशन होगा, हो सकता है कि आप खुद Power आपके हाथ में हो, आपके जो प्रोफेशन है, आपका जो प्रोफेशन आप कर रहे हो, मान लीजिए आप प्रोफेसर हो तो आपके Power है स्टूडेंट्स के ऊपर, तो Power कोई फिक्स नहीं है, it keeps on moving. Whenever there is power there is resistance. जैसे कि एग्जांपल हुआ, power of heterosexual is the resistance of homosexual, ठीक है। तो Power कहीं भी होगा वहाँ पे उसका विरोध भी होगा, और Power सिर्फ डिस्ट्रक्टिव ही नहीं बल्कि प्रोडक्टिव भी हो सकता, जैसे कि आइडेंटिटी और स्टेबिलिटी बनाने में सोसाइटी में। उसी तरह वो कहते हैं जो power is a product of discourses that is set of value और norms at a particular time. ये नॉलेज को वैल्यू देते हैं कि नॉलेज का जो Power कनेक्शन है वो भी बताते हैं कि किस तरह से वैल्यू और नॉर्म्स के थ्रू Power का पूरा सेटिंग होता है। साथ में इन्होंने डिसिप्लिनरी Power के बारे में बात किया है, जिसमें उन्होंने कहा है कि it is exercised feel it is in their interest, they themselves govern themselves and hence it become convenient for the state to rule. It develops a governed mentality. मतलब कि आपको गवर्नमेंट को ज़्यादा यू नो प्रेशर ही नहीं लगाना पड़ता, क्योंकि गवर्नमेंट गवर्नड मेंटेलिटी कि हम गवर्नमेंट के अंडर हैं, कि हमें रूल्स एंड रेगुलेशन फॉलो करना है, कि अगर हमने कोई रूल तोड़ा तो हमारे अगेंस्ट डिसिप्लिनरी एक्शन लिया जाएगा। ये जो मेंटेलिटी है इसके कारण गवर्नमेंट के का काम ईजी हो जाता है। एक सोच रहता है कि सोसाइटी हमें देख रही है तो हमें डिसिप्लिन में रहना है। तो ये जो है discipline in society is build by discourse. तो इस तरह से govern mentality, discourse, disciplinary power और नॉलेज पावर कनेक्शन का आप मतलब देख सकते हो। ठीक है, उसका जो नेक्स्ट थिंकर है इसमें वो है ग्रामसी का, जो ग्रामसी हेजमोनी के बारे में बात किया इन्होंने। तो इन्होंने कहा जो डोमिनेंट क्लास है वो रूल करता है by making making the ideology and culture as common sense. मतलब कि आपको पता ही नहीं चलेगा कि आप पे रूल हो रहा है, क्योंकि आपको लगेगा कि ये तो नॉर्मल है, ये तो कॉमन सेंस है। जैसे कि एम एन श्रीनिवासन का जब आप वर्क पढ़ो तो उसमें उन्होंने बात की है संस्कृताइजेशन के बारे में कि कैसे लोअर कास्ट को मन करता है कि जो हायर कास्ट के वैल्यूज़ हैं या रिचुअल्स हैं उसको अडॉप्ट करे, इसे ही संस्कृताइजेशन कहा जाता है। मतलब instead of trying to overthrow the upper caste they want to adopt their culture. ठीक है, और इनके अनुसार जो पावर है वो यूनिडायरेक्शनल है, जबकि फूको क्या कहता है, फूको कहता है कि पावर इज़ एवरीवेयर और ये मल्टी डायमेंशनल है, डायरेक्शनल है। फूको और ग्रामसी जो है उनके अनुसार revolution alone can not finish capitalism as the worker, क्योंकि पावर इज़, फूको का देखोगे तो पावर इज़ एवरीवेयर और ग्रामसी का आप देखोगे तो उसमें है बात हेजमोनी की। ठीक है, उसका जो नेक्स्ट इसमें है वो है Hannah Arnendt. इन्होंने बात की है फेनोमेनोलॉजिकल व्यू ऑफ पावर। इनके अनुसार political power doesn't mean power over but power to, मतलब पावर का बहुत कंस्ट्रक्टिव व्यू दिया है Hannah Arnendt ने कि पावर सिर्फ डिस्ट्रक्टिव या डोमिनेंस ही नहीं बल्कि एम्पावर करने के लिए हो सकता है। पावर हो सकता है to enhanced capacity emerging from collective action. इसी तरह फिर कंक्लूजन में है कि हेरोल्ड डी वास लेसवेल ने कहा है कि political science is nothing but sharing and shaping of power. तो इस तरह से हमने ये पूरा टॉपिक कर लिया। आई होप आपको वीडियो समझ में आ रहा है, चीज़ें समझ में आ रही है। एंड अगर अच्छा लग रहा है वीडियो तो प्लीज़ लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.